हाय गाइस, स्वागत है आपका अपना channel all subject with Anshu. आज हम आप लोगों के लिए फिर लेकर आए हैं प्रश्नावली 3g का सोलहवां सवाल। यहाँ पर लिखा हुआ है, पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी थी। यानी कि पिता की आयु कितनी थी, पुत्र की यानी कि पुत्र की आयु जितनी थी उसकी चार गुनी थी पिता की आयु। उसके बाद लिखा हुआ है, और पंद्रह वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाएगी। यानी पंद्रह वर्ष जब बाद होगा तो पिता की आयु जो है वो पुत्र की आयु की दो गुनी रह जाएगी। यानी कि पिता की आयु जो है वो पुत्र की आयु जो है उसकी जब दोगुनी कर दोगे तब पिता की आयु उतनी रह जाएगी। और यहाँ पर लिखा है पिता और पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो आइए देखते हैं कि इसे कैसे ज्ञात करते हैं। इसे ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम मानेंगे, माना पिता की आयु, पिता की वर्तमान आयु यक्स वर्ष तथा पुत्र की वर्तमान आयु वाई वर्ष। अब इसके बाद यहाँ पर लिखा है पाँच वर्ष पूर्व, तो यहाँ पर लिखिए पाँच वर्ष, दोनों की पाँच वर्ष की पूर्व की आयु। पाँच वर्ष पूर्व की आयु इनकी होगा। यहाँ पर सबसे पहले हम पिता की निकाल लेते हैं। तो पिता की आयु वर्तमान आयु कितना था, यक्स था, और जितना जितना पहले का है, यानी पूर्व का मतलब होता है पहले, जितने वर्ष पहले का है उतना वर्तमान आयु से घटा देते हैं। तो यहाँ पर यक्स माइनस पाँच वर्ष हो जाएगा। इसी तरह से हम निकालेंगे पुत्र की आयु, तो y माइनस पाँच वर्ष हो जाएगा। अब इसके बाद हम लिखेंगे यहाँ पर प्रश्नानुसार। देखिए प्रश्नानुसार का मतलब होता है कि जैसा जैसा प्रश्न कह रहा है बस उसी के हिसाब से लगेगा। तो यहाँ पर है, यहाँ पर क्या बोला है कि पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी थी। तो यहाँ पर लिखोगे आप पाँच वर्ष पूर्व, पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु बराबर कितनी थी, चार गुनी थी, पुत्र की आयु की चार गुनी थी। पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु।
पुत्र की आयु। अब इसके बाद देखिए,
कुल्हाड़ी।
अब यहाँ पर देखिए पिता पाँच वर्ष पूर्व, यहाँ पर लिखा हुआ है पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु, तो पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु कितनी थी, यक्स माइनस पाँच। तो इसके स्थान पर हम क्या लिखेंगे, यक्स माइनस पाँच, और इसके बाद चार लिखिए ये। अब इसके बाद पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु, तो पुत्र की आयु कितना था, वाई माइनस पाँच। ये यहाँ पर हमने इसलिए इसको लिखा क्योंकि कह रहा है कि पिता की आयु जो है वो पुत्र की आयु की चार गुनी है। गुनी का मतलब होता है जितने गुनी का है उतने से गुणा। तो यहाँ पर पुत्र की आयु की चार गुनी है ना, तो पुत्र की आयु जितनी है उसमें चार से गुणा कर दीजिए तो पिता की उम्र निकलेगी। तो इसीलिए हमने ऐसे समीकरण बनाया। अब इसको हम हल कर लेंगे। तो यहाँ पर है यक्स माइनस पाँच और बराबर इसको इससे गुणा करिए अंदर से, तो चार वाई माइनस पाँच चौक बीस। अब इसको आप इधर ले आइए और इसको इधर ले आइए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यक्स माइनस चार वाई, क्योंकि ये प्लस में है और ये माइनस में, तो इधर आ जाएगा प्लस में माइनस बीस और प्लस पाँच। तो यहाँ पर हो जाएगा यक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस का चिन्ह बड़ा है, यहाँ पर माइनस पंद्रह हो जाएगा। ये आपका समीकरण फर्स्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है और पंद्रह वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाएगी। आपकी है पंद्रह वर्ष बाद, पंद्रह वर्ष बाद, तो यहाँ पर आप लिख जी लिख दीजिए दूसरी शर्त। दूसरी शर्त तो यहाँ पर है, यहाँ पर लिख दीजिए पंद्रह वर्ष बाद की आयु। तो यहाँ पर लिखिए पिता की आयु यक्स था तो यक्स प्लस द ई प्लस पंद्रह, क्योंकि यहाँ पर जब बाद कहता है तो जोड़ा जाता है, और यहाँ पर इतने वर्ष हो जाएगा पिता की आयु और उसके बाद पुत्र की आयु क्या हो जाएगा, वाई प्लस पंद्रह वर्ष। ये है पंद्रह वर्ष बाद की आयु दोनों की। अब इसके बाद फिर आप लिखिए प्रश्नानुसार, यानी जैसा आपका प्रश्न कह रहा है अब आपको वैसा ही करना है। अब यहाँ पर है कि कह रहे हैं कि पंद्रह वर्ष बाद पिता की आयु जो है वो पुत्र की आयु की दो गुनी हो जाएगी। तो यहाँ पर लिखिए पंद्रह वर्ष बाद पिता की आयु बराबर दो गुनी पंद्रह वर्ष बाद पुत्र की आयु।
पुत्र की आयु। अब देखिए यहाँ पर पंद्रह वर्ष बाद पिता की आयु कितना था, यक्स प्लस पंद्रह था और पुत्र की आयु y प्लस पंद्रह था। अब देखिए इसको इसको आप हल करिए तो यक्स प्लस पंद्रह बराबर दो से इधर गुणा करिएगा, दो और गुणे प्लस पंद्रह दून तीस, इसको इधर ले आइए और इस पंद्रह को इधर ले आइए, तो यक्स माइनस दो वाई और तीस में से आप पंद्रह को घटा दीजिए, ये प्लस में इधर आ जाएगा माइनस में, तो यक्स माइनस दो वाई बराबर पंद्रह आ जाएगा। ये समीकरण आपका सेकंड हो जाएगा। अब देखिए आपको इसमें से जो यक्स है और वाई है, इस समीकरण में से या तो आपको यक्स डिलीट करना होगा या फिर वाई को डिलीट करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, देखिए ये दोनों अब समीकरण है, इन दोनों समीकरण को आपको क्या करना है, संतुलित करना है। अब संतुलित करने के लिए देखिए यहाँ पर भी देखिए एक यक्स है, इस समीकरण में भी एक यक्स है। अब देखिए ये प्लस का है, ये भी प्लस का है, तो अगर हम घटा देंगे तो एक माइनस में हो जाएगा और एक प्लस में हो जाएगा, तब कट जाएगा ये दोनों आपस में। तो इसलिए यहाँ पर लिख दीजिए समीकरण फर्स्ट तथा समीकरण सेकंड को घटाने पर घटाने पर। अब देखिए ये समीकरण फर्स्ट है और ये सेकंड है, घटाएंगे तो दोनों के चिन्ह बदल जाएंगे, ये माइनस ये प्लस ये माइनस, ये कट जाएगा, माइनस प्लस में है। और देखिए इसका चिन्ह माइनस का चिन्ह यहाँ पर बड़ा है तो यहाँ पर माइनस लगाइए। अब चार माह से दो घटाएंगे तो आप कितने वाई बचेंगे, दो वाई बचेंगे। और देखिए ये माइनस का है, ये माइनस का है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, पंद्रह पंद्रह कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, लेकिन चिन्ह माइनस के रहेगा। अब देखिए ये माइनस ये माइनस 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 प्लस। अब देखिए ये गुणा में है दो, ये इधर आ जाएगा भाग में, तो y बराबर तीस बटा दो, इसको इससे काट देंगे तो y बराबर कितना आ जाएगा, पंद्रह। अब देखिए इस पंद्रह को समीक इस पंद्रह को लिख दीजिए यहाँ पर, पंद्रह को या y बराबर पंद्रह को समीकरण फर्स्ट में रखने पर, जब आप समीकरण फर्स्ट में रख देंगे या फिर सेकंड में रख देंगे तो हमारा x का मान आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं कि समीकरण फर्स्ट में y बराबर पंद्रह स्थापित करने पर या रखने पर, करने पर या रखने पर। तो यहाँ पर पहला समीकरण था x माइनस चार वाई बराबर माइनस पंद्रह। अब देखिए x माइनस चार और इसके जगह हम कितना लिखेंगे, पंद्रह अब इसको हल करिए, पंद्रह चौको साठ। अब देखिए यक्स इसको इधर ले आइए, ये माइनस में इधर प्लस में हो जाएगा, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, साठ में से अगर आप पंद्रह घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा और प्लस का आएगा क्योंकि यहाँ पर प्लस का चिन्ह बड़ा है। तो यक्स का मान पैंतालीस आ गया और वाई का मान पंद्रह आ गया। तो अब देखिए पिता की आयु हमने कितना माना था, पिता की वर्तमान वर्तमान आयु था यक्स वर्ष, तो यहाँ पर उनका उम्र कितना निकला, पैंतालीस वर्ष। तो पिता की उम्र कितना आ जाएगा, पैंतालीस वर्ष। और यहाँ पर लिखिए पुत्र की वर्तमान आयु कितना, वाई वर्ष माना था, तो वाई का मान कितना निकला, पंद्रह, तो यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह वर्ष। ये दोनों आपके क्या हो जाएंगे, आंसर। I hope दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया है। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank for watching and see you again in next video.